आज हम बात करेंगे मिच वत्पादन करने वाले किसान भायों के लिए इस वीडियों में हम बात करेंगे मिच में लगने वाले कीट पतंगों के रोगठाम के बारे में अगर देखा जाए तो मिच ये के इसा पतार्त है जो सबजी, जड़ी बुटी, और सद और मसालों के रूप में हम सब इसको प्रयोग मिलते हैं लिए अब हम बात करते हैं मिच के पोदे में कौन-कौन से कीट प्रतंगों का प्रकॉप होता है हम बात करेंगे माइट, ठिप्स, चेमपा और फल छेदर कीट के बारे में सब पहले बात करेंगे माइट के बारे में, माइट कीट का मेच पर प्रभाव सबसे अधिक होता है इस केसिस एम वेस्क अपनी थूख से पत्यों पज्जाल बना कर उनके हरे भाग को खाते रहते हैं अगर देखा जाए इन जालों में हाजारों की संख्या में माइट उपलब्द रहते हैं इनके प्रभाव से हमारी पत्ती टेडी मेडी हो जाती हैं और फिस सूख जाती हैं ठीबस का प्रभाव एसे खेतों मेडिक होता है जहां पर खेस सुक रहले होते हैं ठीबस केसिस एम वेस्क पत्यों के हरे भाग को खरोच कर खाते हैं जिससे हमारी पत्यों पर दब्बे पढ़ जाते हैं इसके साथ साथ या फूल एवं कोमल तनों का रस भी चूशते हैं जिसके कारण पतिया एवं नई कलकाएं और फूल सुकट जाते हैं इसके कारण मेच में विसानों दौरा भी विमारिया फैलती हैं एमपा या कीट पंकदार और पंकविहिन दोनों प्रकार के होते हैं पंकदार चेंपो में धारियां पाई जाती हैं या पत्तियों और पत्तियों के कोमल तनों में हजारों की संख्या में पाया जाते हैं और रस्चोज कर हमारे पोधे को कमजोर कर देते हैं फल शेदक की बात करें, फल शेदक की सूरिया हमारे फल के अंदर गुसकर फल को नश्ट कर देते हैं और हमारे फल सड़ जाता है अब हम बात करें इन सभी कीटों की रोक्ताम के बारे में इंडो इसकार्ब इसमामीपरिड एक एमेल प्रत लीटर पानी के हिसाब से छिड़काव करना है इमोमेक्टिन बेंजोएट दो ग्राम प्रत दस लीटर पानी के हिसाब से छिड़काव करना है आप सकता होने पर इस प्रकाश से आप अपनी फसल को शुरच्ची तरक सकते हैं और कीट पढ़नकों से दूर रख सकते हैं